CBSE Worldz में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम class 6 maths का चैप्टर 5 जिसका नाम है Understanding Elementary Shapes, उसकी exercise 5.3 डिस्कस करेंगे। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है मैच द फॉलोइंग। तो आपको दो कॉलम दिए हुए हैं, एक इधर और एक इधर, इनको आपस में मैच कराना है। तो यहाँ पर अगर देखोगे जो लेफ्ट साइड आपको कॉलम दिया हुआ है उसके अंदर सिंपल एंगल की बात है, और राइट साइड में जो दिया है उसको थोड़ा सा आपको समझना पड़ेगा। तो मेरे हिसाब से अगर आप चलो, वैसे जनरली हम क्या करते हैं कि लेफ्ट साइड वाले कॉलम में देखते हैं और उसके बाद उसको राइट में मैच कराते हैं, लेकिन आप ऐसा करना ना कि राइट वाले को पहले समझ लो, राइट कॉलम को, और उसके बाद देखो कि किस वाले से ये मैच करेगा। चलिए करेंगे तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा, क्योंकि एक बार में देखने में आपको हो सकता है ना समझ में आए ना। जैसे ए वाले की बात कर ले तो ए वाला किससे मैच करेगा लेफ्ट साइड, ये हम इस तरह से देखेंगे। तो पहले ए में समझो किसकी बात कर रहा है, less than one fourth of a revolution. One fourth क्या होता है? जैसे मैं एक सर्किल बनाऊं और उसमें एक लाइन ऐसे खींच दूं और एक ऐसे खींच दूं, तो इस सर्किल के चार टुकड़े हो गए कि नहीं? तो हर एक टुकड़ा वन फोर्थ कहलाएगा। जिसे मैं इस टुकड़े की बात कर लूं, इस पीस की बात कर लूं, ये वाला जिसे मैंने येलो से किया है, तो ये आपका वन फोर्थ होगा। इसी तरह हर पीस जो है वो वन फोर्थ ही होगा। तो ये वन फोर्थ कैसे बना? जैसे क्लॉक वाला पिछली एक्सरसाइज मैंने देखो बहुत ज़्यादा आपको फिगर सारी चीज़ें कराई थी, तो अगर आपने वो वीडियो देखे होगे तो आप अच्छे समझ रहे होगे कि जैसे मान लो घड़ी की जो सुई है वो ट्वेल्व पे है, ठीक है, ये घूम के इस तरह से थ्री पे पहुंच जाती है, तो ये कितना हो गया, वन फोर्थ ही तो हुआ, इसी जैसा ना दिख रहा है आपको। तो ये बात आप याद रखना कि जो वन फोर्थ होता है वो राइट एंगल बनाता है, यानी अगर वन फोर्थ रेवोल्यूशन होगा तो राइट एंगल बनेगा। तो वन फोर्थ रेवोल्यूशन, या इसी को हम कहते हैं यहाँ क्या बनेगा, राइट एंगल बनेगा। तो ए में हमसे क्या कह रहा है, वन फोर्थ रेवोल्यूशन नहीं कह रहा, लेस देन वन फोर्थ रेवोल्यूशन, यानी वन फोर्थ रेवोल्यूशन से कम। और जैसे मैंने बताया वन फोर्थ रेवोल्यूशन में आपका राइट एंगल बनेगा, यानी ये कह रहा है राइट एंगल से कम। तो कोई एंगल अगर राइट एंगल से कम बनता है उस एंगल को हम acute एंगल कहते हैं। तो acute एंगल कहाँ है, ये थर्ड वाले में है, तो थर्ड वाला जाकर ही ए से मैच हो जाएगा, ठीक है। यानी राइट साइड वाला क्या लिखा है उसको हमने समझ लिया, फिर लेफ्ट वाले से जाके मैच करा दिया। बी की बात कर लें, more than half a revolution. अब हाफ क्या होता है थोड़ा ये समझ लो। जैसे मैंने ये सर्किल बनाया, इसको ऐसे बीच से एक लाइन बनाकर कट कर दिया, तो दो हिस्से में बढ़ गया, हर एक हिस्सा आपका हाफ कहलाएगा। यानी इस येलो वाले पीस की बात कर लें तो ये आपका हाफ है, और यहाँ पर जो एंगल बनेगा वो आपका straight एंगल कहलाएगा। यानी अगर एक लाइन ऐसे है और इसी पॉइंट से एक इधर जा रही है तो ये जो एंगल बनेगा, जैसे क्लॉक की बात कर लें, उसमें जो सुई है वो तीन से नौ पे जाती है, तो ऐसे घूम के ये जाती है, तो ये एंगल कैसे कहलाएगा, straight एंगल। और कितना रेवोल्यूशन है, वन बाई टू, यानी हाफ रेवोल्यूशन, ठीक है। तो हमसे बी में क्या कह रहा है, more than half revolution, half revolution से ज़्यादा, हाफ रेवोल्यूशन मैंने बता दिया straight एंगल बनाएगा, यानी straight एंगल से ज़्यादा कौन सा एंगल होता है, तो अगर कोई एंगल straight एंगल से ज़्यादा बनता है तो उसे हम reflex एंगल कहते हैं। तो फिफ्थ वाले में reflex एंगल है जो कि बी से जाके मैच करेगा। सी में बात कर लें हाफ रेवोल्यूशन, तो अभी हमने देखा था हाफ रेवोल्यूशन क्या बनाएगा, straight एंगल, यानी फर्स्ट में हमको straight एंगल दिया है जो कि जाके सी से मैच करेगा। डी में देखो वन फोर्थ ऑफ रेवोल्यूशन, ये देखो वन फोर्थ रेवोल्यूशन मैंने क्या बताया आपको, राइट एंगल बनेगा। तो सेकंड में राइट एंगल दिया है जो कि जाके डी से मैच करेगा। ई में कह रहा है between one fourth and one by two, यानी half of a revolution. One fourth और हाफ रेवोल्यूशन के बीच में एंगल बनना है। तो वन फोर्थ के बारे में क्या बताया मैंने, राइट एंगल, और हाफ रेवोल्यूशन के बारे में straight एंगल, यानी जो एंगल बनना है वो राइट एंगल और straight एंगल के बीच में बनना है। तो ऐसा एंगल जो राइट एंगल और straight एंगल के बीच में बनता है उस एंगल को हम कहते हैं obtuse एंगल। फोर्थ में obtuse दिया है जो कि ई से जाके मैच करेगा। तो लेफ्ट साइड जितने थे वो सारे एंगल मैच हो गए, एफ वाला हमारा बच गया और ये किसी से मैच नहीं होगा। चेक भी कर सकते हो, one complete revolution. Complete revolution क्या होता है, जैसे ये सुई कहीं पर थी, तीन पे थी मान लो, और ये ऐसे पूरा चक्कर लगा के वापस इसी थ्री पे आ गई, तो इसे कहेंगे कंप्लीट रेवोल्यूशन। और कंप्लीट रेवोल्यूशन में जो एंगल आपका बनता है वो कंप्लीट एंगल बनता है। तो लेफ्ट साइड में हमको कहीं कंप्लीट एंगल तो दिख नहीं रहा लेफ्ट कॉलम में, तो एफ वाला किसी से मैच नहीं होगा। तो फर्स्ट वाला क्वेश्चन हमारा हो गया। क्वेश्चन नंबर टू की बात कर लें, classify each one of the following angles as right, straight, acute, obtuse और reflex. तो नीचे जो आपको एंगल्स बनाकर दिए हुए हैं उसमें जो बताना है कौन सा राइट एंगल है, कहाँ straight एंगल बनेगा, कहाँ acute, कहाँ obtuse और कहाँ पर reflex एंगल बनेगा। तो चलिए एक एक करके देख लेते हैं।
अब पहले आप इसे देखो, ये जो मैंने टूथपिक से बनाया है ये आपका जो है वो राइट एंगल बनाएगा। यहाँ जो ये एंगल बनेगा ये आपका राइट एंगल है। इसको आप सिंपल ऐसे पहचान सकते हो कि अगर आपको एल शेप दिखे तो एल वाले में आपको राइट एंगल बनेगा। अब ए वाले की बात कर लें, क्या आपका ये राइट एंगल है या राइट एंगल से ज़्यादा है या कम है? तो देखो इसको मैं यहाँ पर रख के चेक करता हूँ। जैसे एक रे पे मैं एक स्टिक को रख लेता हूँ, ये इस तरह से मैं कॉर्नर को कॉर्नर से मैच करा लूँगा। तो जैसे मैंने बताया कि ये जो पूरा है ये आपका राइट एंगल बनेगा, लेकिन यहाँ पर जो हमको ए वाले में दिया है ये बस इतना ही बनना है, यानी हमारी जो रे है वो यहाँ नहीं होए, यहाँ पर है, यानी राइट एंगल से हमारा कम बनना है। कम का मतलब क्या है कि हमारी जो रेज है उसको अगर ऐसे हम करीब करते जाएंगे तो ये एंगल इसमें कम होता जाएगा इनके बीच में, अगर दूर करते जाएंगे तो एंगल ज़्यादा होता जाएगा। तो ए वाले में देखो राइट एंगल से कम ये एंगल बना रहा है, तो अगर राइट एंगल से कम एंगल बनता है तो उस केस में आपका acute एंगल होता है। अब बी वाला देखो, क्या राइट एंगल से कम बनना है या ज़्यादा बनना है, इसको देखेंगे तो एक रे को हम ऐसे करके यहाँ कॉर्नर पे लगा देंगे। राइट एंगल हमारा सिर्फ इतना है, लेकिन यहाँ एंगल और ज़्यादा बनना है, इसके बाहर तक बनना है, यानी यहाँ पर देखोगे राइट एंगल से ज़्यादा बनना है। तो अगर कोई एंगल राइट एंगल से ज़्यादा हो, और एक दूसरा भी देख लो, ये यहाँ भी जो एंगल बनेगा वो आपका straight एंगल है, यानी एक रे ऐसे जा रही है, एक रे यहाँ से निकल के ऐसे जा रही है, इनके बीच में ऐसे देख लो या ऐसे देख लो, ये आपका straight एंगल कहलाता है। तो अगर कोई एंगल राइट एंगल से ज़्यादा है और straight एंगल से कम है, तो इसको तो हमने देख लिया कि ये राइट एंगल से ये ज़्यादा है क्योंकि रे और दूर चली गई है। straight एंगल से देखें तो straight एंगल पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक होता, लेकिन बस ये यहाँ से यहाँ तक है, यानी राइट एंगल से ज़्यादा straight एंगल से कम। तो ऐसे एंगल को हम कहते हैं obtuse angle. अब सी की बात कर लें, देखो जहाँ पर ये एंगल बना कर दिया है सिर्फ उसी एंगल की बात करनी है हमको। जैसे यहाँ पर सी में देखो एक एंगल यहाँ बनेगा, ये ऐसे आपका straight एंगल बनेगा, लेकिन हमको वो नहीं देखना, जो हमको यहाँ एंगल बना के दिया, देखो ये वाला एंगल दिया हुआ है, तो बस इसकी बात करेंगे ये कैसा एंगल है। इसको देखो मैं अगर यहाँ ऐसे रखूँ तो देखो दोनों रे हमारी इस तरह से सेट हो गई, तो यहाँ पर देखो ये राइट ही एंगल तो बनना है, तो सी में क्या बनना है, राइट एंगल बनना है। ये प्रैक्टिकली समझाने के लिए मैंने इसको बना दिया, वरना ये एंगल्स आपके माइंड में होने चाहिए। अब डी की बात कर लो, डी में कैसे बनना है, देखो ये बाहर वाला एंगल यहाँ बनना है, तो अगर मैं ऐसे रखूं तो इसमें अगर straight एंगल की बात करूं तो यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा बनता, लेकिन उससे भी आगे निकल के यहाँ तक जा रहा है, यानी straight एंगल से ज़्यादा एंगल बनना है। और अगर straight एंगल से ज़्यादा एंगल बनता है तो उसको हम कहते हैं reflex एंगल। यानी अगर इस लाइन को मैं ऐसे सीधा कर दूं तो ये एंगल इतना पूरा straight एंगल बनता, इससे भी और आगे निकल गया और ज़्यादा है थोड़ा सा, तो reflex एंगल हो गया। ई वाले में देखो, अगर यहाँ बिल्कुल सेंटर पे मैं ऐसे रख दूँ तो यहाँ देख सकते हो ये पूरा एक एंगल बनना है, straight ही एंगल तो बनना है, जितना ये बना रही है हमारी ये टूथपिक उतना ही एंगल यहाँ भी बनना है, तो हमारा ये straight एंगल हो गया, तो ई में straight एंगल। अब एफ में देखो, इसको अगर मैं यहाँ रखूँ इस तरह से तो इसमें भी देख सकते हो यहाँ से यहाँ तक पूरा बनता तो राइट एंगल बनता, बस ये यहीं तक बनना है, इसी के अंदर राइट एंगल से कम बनना है। और एक ये वाला एंगल है, इसको भी देख लो, तो अगर मैं ऐसे सेट कर लूँ या कैसे भी सेट कर सकते हो, जैसे ये इधर सेट कर लेता हूँ तो देख सकते हो ये पूरा राइट एंगल बनता, लेकिन बस ये यहीं तक बनना है, कम बनना है, तो राइट एंगल से कम ये वाला भी है। या इसको अगर मैं ऐसे सेट करके दिखा दूँ तब भी देख सकते हो ये पूरा हमारा राइट एंगल बनता, लेकिन राइट एंगल से कम है, बस इतना ही है। तो राइट एंगल से कम है तो हम क्या कहेंगे, acute एंगल है। तो ये सेकेंड वाला क्वेश्चन हमारा हो गया।
तो यहाँ अगर हमारी exercise 5.3 कंप्लीट हो गई। आपको exercise या ट्राइजीज के सोल्यूशन देखने हैं तो मेरी Website है www.estudywala.com, वहाँ विजिट करके देख सकते हो।
और भी ट्राइजीज या exercise के क्वेश्चन के सोल्यूशन की वीडियो देखनी है तो इस तरह से आपका मोबाइल होगा, पहले वीडियो को लाइक कर लो, उधर लाइक का बटन है, और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, उसके बगल में एक बेल का आइकन है, उसको दबा के ऑल पे क्लिक कर देना है, इससे नई वीडियो आते ही आपको मैसेज आ जाएगा। वीडियो के नीचे देखोगे राइट साइड कॉर्नर में एक डाउन एरो का सिंबल बना होगा, वहां आपको क्लिक करना है। स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ देख सकते हो class 6 maths chapter wise playlist, तो यहाँ पर चैप्टर वाइज Playlist है, जिस चैप्टर की वीडियो देखनी है उसके सामने वाले ब्लू कलर पे लिंक करोगे तो वो Playlist ओपन हो जाएगी। Okay, thank you.